हम मंदिर क्यों जाते हैं? मंदिर में हजारों लाखों लोगों को ऐसा क्या मिल जाता है कि हर दिन मंदिरों में भीड रहती है? नमस्ते दोस्तों, सनातन सोच के इस वीडियो में आज हम बात करने वाले हैं, हजारों साल पहले मंदिर क्यों बनाय गये थे? आखिर हम मंदिर कब जाते हैं? वरत वाले दिन, त्युहार वाले दिन, फॉस जैनवरी, नई गाड़ी, नई नौकरी, नया घर, शाधी के बाद, ऐसे कई मौके हैं जब हम मंदिर जाते हैं कहीं न कहीं मंदिर जाने के पीछे हमारी मटीरिलिस्टिक अप्रोच जी है हम कुछ मांगने जाते हैं या कुछ मिल जाए तो भगवान को थेंक्यू बोलने जाते हैं क्या वाकई हजारों साल पहले मंदिर इसी वज़े से बनाये गए थे? आखिर मंदिर बनाने की वज़े क्या रही होगी? हमें क्यूं आवशक्ता पड़ी होगी मंदिरों की? density में catch करने के लिए चाहिए एक powerful tool जो है मंदर एक तरह से यू समझ ये cosmic connection के लिए बनाए गए powerful tool है मंदर ये एक possibility है उस dimension को छूने की जिससे हम इंसान बने ये संसार बना ये ब्रह्मान बना और ब्रह्मान में दूसरे आयामों से connection बठाने के लिए हमारे पूरवजों ने ना जान आ जाना नहीं होता है दोस्तों ये प्राण energy की तरह प्रतिष्टित किया जाते हैं जी हां मूर्तियों को energize किया जाता है और जब हम उन मूर्तियों के सामने बैठते हैं तो हमें वो energy महसूस होती है हमें परिशानी का हल मिलता है हमारा दुख दूर होता है और हम divine energies की वजह से होता है दोस्तों ये energy आपका system जब catch करता है तो आपके energy body aligned होती है और आप positive feel करते हैं जैसे हमें अलग लग लगों से positive और negative vibes मिलती हैं देखिए दोस्तों energy जो है वो आपके thought process से drive होती है और सामने वाला वही महसूस करता है ठीक उसी तरह जब हम प्राचीन मं मंदिरों में जाते हैं तो हमें वाकी positive vibes महसूस होती है अगर आप अपनी energy के प्रती sensitive होंगे तो आप ये जरूर महसूस कर पाएंगे कई मंदिरों की energy ऐसी होती है कि आप अपने आसू नहीं रोक पाते आप emotional हो जाते हैं हो सकता आप guilt महसूस करें उस काम के लिए जो आपक जाता था ताकि आपकी body उस energy के लिए और receptive बने मंदिर कॉस्मोस के साथ अपना connection बठानी की जगा के तौर पर बने थे जहां आख बंद करके ब्रह्मान के आयमों से जुड़ा जाता था तबी तो आज भी जब हम मंदिर जाते हैं तो कुछ देर आख बंद करके जरूर हैं मंदिर उसमार कतवार है हम यह नहीं कहते कि सिर्फ मंदिर जाकर यह संभव है दोस्तों अगर आपके घर में मंदिर जैसा environment है consecrated मूर्ती है तो आप कॉस्मोस के साथ अपने connection को और strong कर सकते हैं हमें जितना हो सके इस energy के पास रहना चाहिए प्राण प्रतिष्टित इस्थानों पर जाना चाहिए खास कर 14 साल से कम उम्रवाले बच्चे अगर consecrated spaces पर regularly जाते हैं तो उनके adolescence problems बहुत हद तक अपने आप resolve हो जाती हैं दोस्तों मंदिर या कहिए consecrated spaces उस dimension से जुणने का दौार हैं जहां से हमारी उत्पत्ती हुई है ये एक तरह की technology ही है जिससे हमारा energy system ऐसे aligned होता है कि हमारा जीवन को देखने का नजरिया ही बदल जाता है तो अगली बार जब भी किसी मंदिर में जाएं तो वहां की प्राण प्रतिष्ट मूर्ती और उस consecrated space की energy को अपनी energy system से एक होता जरूर महसूस कीजेगा दोस्तो सनातन धर्म सिर्फ धर्म नहीं है ये एक सोच है ये एक science है जिसे हजारों साल पहले evolve किया गया था जो इनसान को upgrade करती है और आज भी ये उतनी ही applicable है दोस्तो इस modern यूग में हम बाहरी तोर पर बहुत बदल चुक है लेकिन हमारे अंदर इनसान अब भी वही है और आज भी सनातन practices और science हमें upgrade करने के लिए उतनी ही applicable है सनातन सोच के माध्यम से मैं ऐसी ही चीजे ऐसी ही science आप तक पहुचाता रहूँगा दोस्तों अगर आपके दिमाग में भी ऐसी कुछ practices हैं science हैं तो आप मुझसे जरूर share कीजिएगा क्योंकि हमें लगता है इस वक्त वर्तमान में सनातन सोच की आवश्यक्ता है क्योंकि यही हमारा भूत है और यही हमारा अविश्य प्रणाव